हलो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे क्लोट ट्रीमा जोल के बारे में यह एक ऐसी क्रीम है जिसमें दाद खाज खुजली इस तरह कि अगर किसी को प्राब्लम है तो अच्छाव कवक संत्रमोड यानि फंगल इंफेक्शन या फिर योनी मॉलिनेसिस के बारे में अगर किस इसी मरीज को वह इस भीमारी से ग्रशेत है उसको इंफेक्शन है या दाध है उसको यह दिंग वाम है तो ऐसी सिच्वेशन में इसका हम यूज कर सकते हैं तो दोस्तों यह क्लोट ट्रीमा जोल जो एक ऐसा क्रीम है जो आपको यहां पर एंटि-फंगल क्रीम की नम से आप मिल जाएगा और जो मरीज को स्कैलिंग होता है यानि कि उस मरीज को या फिर शोरनेस होता है तो ऐसे सिच्वेशन में उसको आरा मिल जाएगा जिसको मीटी-मीटी खुजलिव होती है या उनको हलकालका पेन होता है हलकालका वहां पर रेडनेस हो देखने को मिलती है तो ऐ ऐसे मरीज को इस दवाई से आरह मिल जाएगा दोस्तों इस मेडिसिन को केवल एक्टन यूज के लिए उप्योग किया जाता है यानि इस दवाई को जो प्रभावित एरिया है जहां पर आपको इंफेक्शन हुआ है इस पेशली कवक इंफेक्शन यानि फंगल इंफेक्शन जहां पर आपको हुआ है वहां पर इसे यूज कर सकते हैं यह जो दवाई है यह प्लाजमा जिल्ली को नश्ट करती है यानि कि जो फंगल इंफेक्शन है उसके अंदर जो कोशा होता है उसके जिल्ली को नश्ट कर द रेती है जिसकी बजल से जो infection होता है वो धेरे-धीरे कम हो जाता है और आप ठीक हो जाते हैं इस तरह से ं其实 को होता है तहटा के infection IP जो लूगों को यद फिर आपको un loses के बजल से कोई आपको problem यहाँ पर हो रही है ऐसी situation में से यूज़ कर सकते हैं, दाद अगर किसी को है, जिंग वाम अगर किसी को है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अगर बात करें, कैसे उपयोग करना है तो दोस्तों इस क्रीम को, जो जहां पर आपको infection है, fungal infection है, वहां पर आप दिन में 3-4 वार इसे लगा सकते हैं, और यह आपको करीवन करीवन 20-25 दिन के आसपास लगानी होते हैं, यानि कि एक महिना एप्रॉक्स आप मान लीजे, तब तक आप इसको लगाएं, और धेरे धेरे आपके infection जो है, ठीक हो जाएगी, तो दोस्तों, यह जो medicine है, यह जो cream है, fungal infection के लिए especially इससे जाना जाता है, जो इसके अंदर दबाई है, वो है clotremazole, ठीक है friends, तो आज के इस वीडियो में मुझे लगता है, दाद का treatment आपने शमजलिया होगा, दाद का treatment क्या है, और इसे कैसे यूज करना आज की वीडियो में हमने जाना, मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी ने वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्का, thanks for watching, have a nice day